नमस्कार, जोहार, मैं अभिषेक और आप देख रहे हैं जमशेदपुर का सबसे ज़्यादा फॉलो किए जाने वाला मीडिया चैनल Jamshedpur Steelcity. फ़िलहाल आज जिस मुद्दे पर बात करने वाले हैं, बात करने का मकसद सिर्फ इतना है कि हमें पता है कि हमारे जो चैनल में ढाई लाख से ज़्यादा लोग फॉलो करते हैं और ऐसे में जो शहर के तमाम बड़े पदाधिकारी हो या फिर पुलिस ऑफिसर्स, ये भी लोग देखते हैं। और बात करने का सिर्फ मकसद इस चीज़ पर है कि जिस तरह से जो शहर में जो गर्मी दिन प्रतिदिन जो तापमान में जो बढ़ोतरी नज़र आ रही है और शुक्रवार को ही तापमान 42 डिग्री तक पारा छू गया था। ऐसे में जो खास करके जो छात्र हो रहे हैं, जो स्टूडेंट्स हो रहे हैं, उन्हें काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा है। अब ये बात मैं किस लिए बोल रहा हूँ, देखिए सुबह सात बजे से स्कूल चालू हो जाता है और एक से दो बजे के बीच में ये जो टाइमलाइन है, इस समय ज़्यादातर स्कूलों की छुट्टी होती है, ठीक है। और जब ज़्यादातर स्कूलों की छुट्टी होती है, क्योंकि इस समय जो तापमान होता है वो चरम सीमा पर होती है और सिंस इतने सारे जो स्कूल है जो एक टाइम में ही छुट्टी होते हैं, एक जो बोल सकते हैं कम्यूट करने में हमें रोड में तब अच्छा खासा ट्रैफिक देखने को मिल जाएगा। फ़र्ज़ कीजिए आप साकची में देख लीजिए या बिष्टुपुर में देख लीजिए, जहाँ ऐसे पॉइंट है जहाँ पर दो तीन स्कूल है, आप वहाँ से गुजरेगा तो देखिएगा इतना जाम हो जाता है और इतने जाम में बच्चों को फंसा रहना पड़ता है। तो वो मान लीजिए कि अगर जहाँ हम पाँच दस मिनट में जाना हो वो इस तरह से इतना ज़्यादा जाम हो जाता है कि हमें वो शायद आधा घंटा लग जाए। और डेढ़ दो बजे की जो सिचुएशन रहती है वो मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। फ़िलहाल अभी तो साढ़े तीन हो रहा है, तो अभी जहाँ मैं खड़ा हूँ थोड़ा सा अच्छा, फिर भी अभी देखिए कॉलेज की जो बच्चियाँ हैं ये जा रही हैं। और ऐसे में जब दो ढाई बजे का जो समय होता है तब बच्चों के लिए ख़ास करके जो छोटे-छोटे बच्चे होते हैं और अभी ऐसा है काफ़ी लोग रोज़ा भी रख रहे हैं और ऐसे में एक काफ़ी बच्चों को तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है। और ऐसे में हम देख रहे हैं कि जो आने वाले सप्ताह है ऐसे में हो सकता है कि तापमान और ज़्यादा बढ़ सकता है, हो सकता है अड़तालीस डिग्री जो है वो अधिकतम तापमान जाए। तो ऐसे में एडमिनिस्ट्रेशन से मुझे यही उम्मीद है कि जो आने वाले समय में जिस तरह से जो तापमान बढ़ोतरी देखने को मिलेगी, जो स्कूलों का जो टाइमिंग जो है उसे लेकर बदलाव किया जाए, क्योंकि जिस तरह से डेढ़ दो बजे की जो गर्मी होती है और मुझे बताने की ज़रूरत नहीं कि जो अप्रैल ख़त्म होते होते किस तरह से फिर जो गर्म हवाएं हैं और ये सारी चीज़ें चालू हो जाएंगी। तो एक है कि जब हम एक प्री प्लान होकर सारी चीज़ें एक्शन ले तो बोल सकते हैं कि अभी कुछ दिन पहले हमने ये भी खबर आई थी कि बच्ची की क्लास क्लास में बच्ची के नाक से जो है वो खून बहने लगा और ऐसे भी जो घटनाएं हैं वो रेगुलर होती रहती है। कुछ चीज़ें पब्लिकली आ जाती है, कुछ चीज़ें नहीं आती। तो ऐसे में जब हम बच्चे जो है कल का भविष्य है और ऐसे में पढ़ाई भी ज़रूरी है, लेकिन साथ ही साथ अगर हम थोड़ा सा अगर समय बदलाव करके इस चीज़ को अगर हम अवॉइड कर सकते हैं, क्योंकि बच्चे को इतना ज़्यादा परेशानी का सामना ना करना पड़े, तो बोल सकते हैं कि एक अच्छा कदम होगा।
और अगर वीडियो को आप इस पार्ट तक देख लिए तो आगे एक छोटा सा मैसेज है जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं उनके लिए कि गर्मी का समय फ़िलहाल हम घर में रह के या फिर पानी पीकर हम अपनी प्यास बुझा लेते हैं, खाना खाकर या एसी चलाकर। तो ऐसे में जो एक बड़ी जो तकलीफ़ होती है वो बेजुबान जानवरों को होती है, चाहे वो चिड़िया की बात करें या चाहे गाय हो, बाहर मवेशी घूम रहे। तो ऐसे में आ, मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट रहेगी कि अगर आप एक पचास रुपये का भी घड़ा हो या फिर एक छोटा सा पक्षियों के लिए कुछ अन्न रख दे या फिर पानी रख दे, तो ऐसे में क्या होगा कि लोग आपको देखकर इंस्पायर भी होंगे। और साथ ही अगर आपकी इच्छा है तो करें, नहीं इच्छा है तो फिर कोई बात नहीं, लेकिन अगर आपकी इच्छा है तो एक एक बार उनके बारे में, क्योंकि बहुत ज़्यादा आपके पॉकेट से तो जाएगा नहीं, और एक छोटा सा एक इनिशिएटिव लें, जिससे क्या है कि गर्मी के दिन में जो पशु पक्षी है इन्हें काफ़ी हद तक राहत मिल जाए, क्योंकि हम अपने तरफ से जितना हो सके वो तो कर ही सकते हैं। और एक चीज़ मैं आपको रिमाइंड कर देता हूँ कि गर्मी के दिन में अक्सर देखें कि जो हम कई बार ऑनलाइन डिलीवरी करते हैं, चाहे वो जोमेटो हो, चाहे वो फ्लिपकार्ट या अमेज़न का जो डिलीवरी बॉय है, इन्हें भी आते तो ऐसे तो आप करते होंगे, लेकिन फिर भी मैं एक बार रिमाइंड कर देता हूँ कि एक बार आप अपने साइड से पानी वगैरह पूछ लिया कीजिए जब भी आपके घर वो विजिट करें। तो ऐसे में क्या है कि उन्हें भी अच्छा लगेगा, और साथ ही अगर सही में कब बहुत बार लोग बोलते नहीं हैं तो आप सामने से ऑफर करोगे तो उन्हें भी मदद हो जाएगी। तो उम्मीद करते हैं कि हमने छो, छोटा सा जो मुद्दा उठाया ये बात लोगों तक पहुंची होगी और जो चीज़ हम जो मैसेज इस वीडियो के माध्यम से हम देना चाह रहे हैं वो क्लियर हुआ होगा। तो उम्मीद करते हैं कि ऐसे ही अपना प्यार Jamshedpur Steelcity के साथ बनाए रहें। जल्दी मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए तनवीर के साथ मैं अभिषेक, धन्यवाद।